ये है इंदू ब्राटकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन निउस हर पल हर शन हर सच राइपूर में मुख्यमंतरि भुपेश पखेल ने मीडिया से बात करने के दौरान मोदी और शाह को निशाना साधा है सीम ने कहा कि भाजपा प्रदेश अध्यक्ष के बयानों से इस पश्ट है कि भाजपा में दो फार हो चुके हैं नरिंद्र मोदी जी और अमिच्छा जी पर पार्टी के निताओं का भरोसा खत्म हो गया है उन्होंने कहा कि रोजगार, महंगाई, अडानी के सवालों पर वे सब चुप थे अरून सावजी आज कल तरह तरह के बयान दे रहे हैं और उसके ट्वीट भी देखो, उसके बयान देखो लगता ये है कि भाजपा पार्टी में दो फार हो चुका है हरुं सावजी कविश्वास मोधी असाथ से हग चुका है, अब उसकी बात करते हैं. अब बहुत करते आब बुल्टोजनd की बात करने लगे, मत्ब योगी आदित्तिनाप्त इस रस्ते में चलते हैं, मतलब यह हरूं साउजी ने स्विकार कर लिया है कि अब मोदी असास की जादू उतर चुका है। इसलिए मैं कहा रहा हूं कि मोदी जादू इसलिए उतर गया है कि रोजगार देनी पा रहे हैं। मांगाई अलग बढ़ रहा है। पेट्रो, इल्टीजा, लसोईगे, इसके दो से कीमती बढ़ रही है। लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है। अडानी के बारे में कुछ जवाब नहीं देते हैं। तो अब वो बुल्टोजर के रास्ता पखाएगे। न्यू वीडियोज की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूस को और बेल आइकन को दबाएं।